ऐसे ही अच्छी बातें सोचें तो हमारा दिन कैसा जाता है? अच्छा। बोले इनकी खराब क्या हो गई है? ऐसे उस डूबते हुए व्यक्ति की कर्णेंद्रिय डूब रही थी, नेत्रेंद्रिय डूब रही थी, हे बौद्ध तुम्हारी बुद्धि डूब रही है, तुमको कुछ समझ में नहीं आ सकता। अखंडैक रसम श्रुत्वा, देखो ये इनकी जो बोलते हैं नब्ज है। जहां ये बौद्ध लोग अखंड और रस सुनते हैं वहां ये क्या करते हैं? निष्प्रचारा विभेत्यतः। स्वामी जी ने इसका वर्णन में बोला प्रचारतः। कोई बहुत बड़ा साधक हो और आप उसको क्या बोल दो, असाधक, तो वो कैसा हो गया? वो अपना आपा खो बैठता है। कोई साधु है, आप उसको असाधु बोल दो तो वो क्या हो गया? दरिद्र बोल दो, गरीब बोल दो, तो वो भी अपना आपा क्या करता है? बोले बौद्ध दर्शन ने अपना आपा खो बैठा है और इसलिए ये उलूल जुलूल वेद के जो पक्ष में बातें नहीं हैं, निषिद्ध बातें हैं, वह बातें ये लोग बोल रहे हैं। और बोले देखो विद्यारण्य स्वामी जी कहते हैं मैं तो बहुत छोटा हूँ, मेरे पहले शंकराचार्य जी हुए और शंकराचार्य जी के पहले भी उनके गुरु हुए और उनके गुरु का नाम क्या है? गौड़पादाचार्य। और उन्होंने भी क्या बोल दिया? गौड़ाचार्य निर्विकल्पे समाधावन्य योगिनाम साकार ब्रह्मनिष्ठानाम अत्यंतम भयमुचरे। गौड़पादाचार्य जी ने बोला वेदांत की जो निर्विकल्प समाधि है उसमें योगी लोग या जो साधक है वो भी जाने से डरते हैं। देखो जी, निर्विकल्पे समाधावन्य योगिनाम, क्यों डरते हैं? साकार ब्रह्मनिष्ठानाम, इनकी जो निष्ठा है वो किसमें है? साकार ब्रह्म। साकार मतलब इनको अद्वैत ब्रह्म का ज्ञान ठीक से, जो वेद का ज्ञान है वह ज्ञान नहीं है, उल्टा सुल्टा ज्ञान है, और इसलिए ये व्यक्ति समाधि में जाने से क्या करता है? डरता है। और बड़ा अच्छा आगे उत्तर दिया है, भयम उचिरे, इसको भय लगता है। क्या भय लगता है? मैं कहीं समाधि में चला गया तो मेरा अस्तित्व समाप्त तो नहीं हो जाएगा, तो मैं समाधि में क्यों जाऊं? तो क्या उत्तर दे दिया? साकार ब्रह्मनिष्ठानाम ये लोग बोले वेदांत के लोग नहीं हैं, ये लोग तो साकार ब्रह्म को मानने वाले हैं। बोले अत्यंतम, इनको तो भय लगना ही लगना है। और यहाँ पर शंकराचार्य जी ने भी इसकी, यह जो श्रुति आपने पढ़ी, ये सबसे क्लिष्टतम उपनिषद जो है, जो साधकों को पढ़ाया ही नहीं जाता जब तक वह मेच्योर्ड ना हो जाए, उपनिषद है मांडूक्य उपनिषद। तो ये उसी उपनिषद का एक आपको सूत्र दिया गया था। इसको ज्यादा मैं नहीं खोलूंगा, बाद में ही खोलूंगा। अस्पर्श योगो नाम, देखो जी, यह जो निर्विकल्प समाधि है ब्रह्म की, वेदांत की जो है, उस समाधि को गौड़पादाचार्य जी बोलते हैं, इसका नाम है अस्पर्श योग, जहां पर मन, बुद्धि और इंद्रियों का स्पर्श नहीं हो सकता, इसको बोलते हैं अस्पर्श योगो नाम। और बोले ये अच्छों अच्छों को नसीब नहीं होती। क्या लिखा है? दुर्दशः। दुर्दशा मतलब दुखेन दर्शतम। बोले ज्ञान ही ठीक से नहीं होता है तो समाधि तो ठीक से हो ही नहीं सकती, इसलिए बोल दिया दुर्दशः। कौन? सर्वयोगी भी। योगी भी कौन है ये लोग? ध्यान रखना, इनके लिए पहले विशेषण क्या दे दिया है? साकार ब्रह्मनिष्ठानाम। जिनकी साकार ब्रह्म में निष्ठा है, जो अद्वैत वेदांत को ब्रह्म जो चिंतन है वो समझने में अक्षम है, बोले वो लोग तो इस समाधि को जाने से डरते हैं। और क्या योगिनो बिभ्यति, देखो यह योगी भी क्या कर रहा है, यह जो साधक आज पढ़ने की कोशिश करता है, बोले ये भी डरता है निर्विकल्प समाधि में जाने से, क्योंकि यस्मात् भये भयदर्शिनः। हम और आप जो डरते हैं वो इसलिए डरते हैं क्योंकि मेरा अस्तित्व का कहीं नाश हो जाए, मैं जो हूं कहीं उसका नाश। वेदांत कहता है जब तक इसका नाश नहीं कर लोगे तब तक निर्विकल्प समाधि में तुम जा। यदि मैं आपसे बोलूं, मैं उस दिन भी कहना, हम और आप कहने के लिए जरूर वेदांत के विद्यार्थी हैं, लेकिन यदि वेदांत की उपलब्धि को प्राप्त करने के लिए सब कुछ छोड़ने को कहा जाए तो शायद हम और आप छोड़ने से, मैंने कहीं वहां बोला था ना उस दिन, प्रहलाद जी को भगवान ने स्वर्ग में आने का निमंत्रण दिया और प्रहलाद जी के लिए भगवान ने विमान भेजा कि आप प्रहलाद जी आइए क्योंकि आप इसके योग्य हैं। प्रहलाद जी ने एक बचपने की जिद क्या कर ली, मैं तो आऊंगा ही आऊंगा और मैं अपनी कॉलोनी वालों को, अपने सब रिश्तेदारों को लेकर आऊंगा।
ये संदेश भगवान तक पहुंचाया गया। भगवान ने कहा इनके तो पुण्य कर्म है नहीं जो ये लोग आए, लेकिन भगवान ने कहा ये चालाकी है, ये ऐसे बेवकूफ लोग हैं कि इनको दोगे भी तो भी इनकी समझ में आने वाला। उसको बोल दिया गया चलो तुम भी विमान पे बैठ जाओ, आ जाओ। और ऐसा बोलते हैं प्रहलाद जी बोलने गए चलो विमान आया है ईश्वर का। एक क्या बोलता है, अभी तो हमें बहुत काम है। हालांकि वो भी क्या करता है, भगवान को मानता है और चाहता है, लेकिन जब बात उपलब्धि की आई तो वो भी क्या हट गया, किनारे हट गया। एक ने बोला नहीं हमारे बेटी की तो शादी करनी है। एक क्या बोलता है, नहीं हमें तो अभी पिताजी के पास रहना है। एक क्या बोलता है, मुझे तो अभी मकान बनाना है। एक क्या, और ऐसा उपनि पुराण में दिया गया, सभी ने क्या कर दिया, मना कर दिया। और गया कौन अकेले? प्रहलाद जी। इसको बोलते हैं वेदांत के प्रति निष्ठा भाव, आत्मसात का भाव, उसके बिना वह व्यक्ति रह ना पाए, एक पल भी ना रह पाए। इसलिए उड़िया बाबा बोलते थे एक क्षण भी वेदांत चिंतन के बिना साधक को नहीं रहना चाहिए, क्योंकि माया का प्रकोप इतना भारी है कि वो आपको एक क्षण से हटाने के प्रयास में, और एक क्षण भी हट गए। अच्छा, इतिहास में देखना, जो गलतियां हुई हैं वो एक क्षण की गलती से ही हुई हैं। सबसे बढ़िया उदाहरण, सीता जी का अपहरण के पीछे कारण क्या रहा?
लक्ष्मण रेखा क्रॉस करना।
उनका ध्यान किसके ऊपर गया? मृग के ऊपर। जबकि मृग से महत्वपूर्ण कौन बैठा है? राम। और सीता का ध्यान कहां गया? पकड़ में आ रहे हैं? जहां भोग पदार्थों पर ध्यान गया वहां राम नाम की चीज व्यक्ति से अपने आप ही क्या हो गई? विस्मृत हो गई। और एक हिरन को देखना ही सीता जी के अपहरण का मूल कारण बन गया। वहां पर लिखा गया वाल्मीकि रामायण में भी कि साधक के क्षण भी मृग ऐसे लोग आते हैं और जाते हैं। यदि साधक का ध्यान भी मृग के ऊपर चला गया, भोग पदार्थों के ऊपर, भोग्य जगत के ऊपर चला गया, तो वह जो राम नाम उसके सामने खड़ा है, प्रकट है, साक्षात है, वो व्यक्ति के सामने छूट जाता है। बोले उदाहरण सीता, उदाहरण पार्वती, जहां की साक्षात शिव और शंकर उनके साथ गुरु हैं। भाई मेरे साथ मेरे स्वामी जी हों और मैं किसी अन्य चीज की इच्छा करूं तो आप क्या कहोगे?
महामूर्ख हैं आप। आपके पास आपका गुरु, आपको पढ़ाने वाला, वेदांत को जानने वाला वह मौजूद है जो कि सब कुछ करने में सक्षम है, और उसके बाद भी आप खिलौना मांग रहे हो। बोले इसका मतलब आपको किसने घेर लिया है? माया ने घेर लिया है, और कुछ नहीं। तो एक क्षण भी, है ना, न त्यजेत, उड़िया बाबा ने बोला, एक क्षण भी साधक को बड़ा सतर्क। आपको पता है ये जो साधु संत लोग हैं ये माला क्यों पहनते हैं? कुछ साधु संतों को आपने देखा है उनके गले में क्या पड़ी रहती है? जपमाला। देखिए आपने, भले वो जपते नहीं है, माला पड़ी है लेकिन जपते नहीं है, लेकिन पड़ी है तो उससे उनके अंदर भय क्या रहता है? माला पड़ी है तो मुझे काम कैसा करना है? ठीक से करना है। कहीं कुछ हुआ तो उनका हाथ कहाँ चला गया? माले पे चला गया। क्योंकि वह ये चाहते हैं कि मेरा किसी वक्त भी ईश्वर से संपर्क टूटे नहीं। इसलिए हमको बोला जाता है हेलो मत बोलो, क्या बोलो? हरिओम बोलो। गुरुदेव हमारे बोलते थे Hari Om is just like a hello. आप बोलते हेलो तो यहाँ पे हम क्या बोलते हैं इसीलिए हरिओम, क्योंकि हमारी हर क्रिया में वह दिखना चाहिए, क्योंकि इससे ज्यादा ताकतवर कौन है? माया। वो खींचने के लिए तो तत्पर है, और वो खींचे भी, खींचेगी भी किसको? जो गिरा हुआ है उसको नहीं खींचती है, जो पहुँचा हुआ है उसको भी नहीं खींच पाती, जो पहुँचने के लिए कोशिश करता है उसको। और सबसे बढ़िया उदाहरण मैंने क्या दिया? प्रहलाद का। सभी लोग उस समय बड़े तपस्या थे, बड़े पढ़ते थे, लेकिन कोई भी ईश्वर के पास आने के लिए तैयार। इसलिए यहाँ भाष्यकार भी क्या बोलते हैं पता है? वेदांत पढ़ते तो हैं, अखंड एक रस को जानते तो हैं, लेकिन अंदर से वास्तव में इसको जानते, इसलिए इनको इससे क्या लगता है? भय लगता है। तो भय का आध्यात्म में सबसे बड़ा कारण है, हमको यह डर है कि मेरे व्यक्तित्व का कहीं नाश हाँ न हो जाए। साधक की बहुत बड़ी भूल है। और वेदांत कहता है इससे तुम्हारे व्यक्तित्व पर और चार चाँद लगने वाले हैं, कोई नाशवाश होना नहीं है। तुम जैसे थे वैसे के वैसे ही रहोगे। लेकिन वो ये सोचता है अगर मैंने कहीं समाधि लगाई और मैं कहीं वापस नहीं लौटा तो मेरा क्या होगा?
अस्तित्व मतलब, अब मैं वेदांत का कठोर विषय है, व्यक्तित्व के पहले अस्तित्व होता है, पहले है, फिर बोले क्या है, बोले घड़ा है। घड़ा पहले आया कि पहले है बाद में आया? पहले कौन है? सोचो, पहले घड़ा है कि पहले है? पहले बोलेंगे है, क्या है? घड़ा है। अब अस्तित्व में कौन आ गया? व्यक्तित्व। पकड़ में आया? है पना में कौन घुस आया? घड़ा। मैं हूँ, ये क्या हो गया? अस्तित्व। लेकिन अब इस अस्तित्व में हमने व्यक्तित्व जोड़ दिया। क्या जोड़ दिया? मैं साधक हूँ, मैं संन्यासी हूँ, मैं महामंडलेश्वर हूँ, मैं अमुक का पुत्र हूँ, मैं अमुक का शिष्य हूँ। ये क्या आ गया? व्यक्तित्व। वेदांत कहता है इन व्यक्तित्वों को शून्य कर दो, अस्तित्व रह जाए, व्यक्तित्व का नाश हो जाए। व्यक्तित्व का नाश हो जाए मतलब अब आप वेदांत पढ़ लोगे और आप पुत्र नहीं रह जाओगे, ऐसा तो नहीं है। शंकराचार्य जी गौड़पादाचार्य के शिष्य ही बने रहे। लेकिन अब आपका यह जो मोह और ममता है, ये व्यक्ति की क्या हो जाती है? कट जाती है, कट जाती है। कहीं से मोह और ममता नहीं रह गई। अस्तित्व है। आपने, मैं आपको बताऊँ, हमारे यहाँ तो अस्सी प्रतिशत जो ऋषि हुए वो कैसे हुए पता है? गृहस्थ हुए, गृहस्थ हुए, और गृहस्थ ऋषि ब्रह्मज्ञानी हुए। और आपको क्या बोलूं, और ऐसे ब्रह्मज्ञानी जिनके पुत्र पुत्रियाँ भी थे, और यहाँ तक कि अपने पुत्र पुत्रियों को उन्होंने क्या किया? पढ़ाया। मैंने कई बार आपको गीता में भी समझाया होगा, गृहस्थ धर्म के पालन करने में सिर्फ दो बात याद रखना। हमें जो कर्म करना है वो कर्तव्य बुद्धि से करना है, करना है, लेकिन किस बुद्धि से? कर्तव्य बुद्धि से करना है, न कि राग द्वेष ममता बुद्धि से नहीं करना है। कर्तव्य बुद्धि से करने का अभिप्राय यह है, मेरी यह ज़िम्मेदारी बनती है और मैंने ये ज़िम्मेदारी क्या कर दी, पूरी कर दी। एक पिता की कर्तव्य बुद्धि क्या होगी? अच्छा, ज्यादा से ज्यादा वह बच्चे को स्कूल में फीस दे सकता है, बच्चे के लिए राशन पानी उपलब्ध करा सकता है, पत्नी को जो सामान चाहिए वो दे सकता है, एक छत दे दी, कपड़े दे दिए, दो कपड़े, एक कपड़े, और ये ये क्या हो गया उस व्यक्ति का कर्तव्य। यदि सदैव वह कर्तव्य का निर्वहन करता रहे तो उसका गृहस्थ धर्म भी अच्छा रहता है और अध्यात्म भी, क्योंकि उसके मन में भय नहीं आता, मैंने अपने कर्तव्य का पालन कर दिया, तुम बाढ़ में जाओ या नाश में जाओ, मुझसे कोई लेना देना। लेकिन जहां मेरी ममता घुस गई, और इस ममता के सबसे बड़े पर्याय जो रहे वो कौन है पता है? धृतराष्ट्र। धृतराष्ट्र का क्या हश्र हुआ? धृतराष्ट्र मोह और ममता के प्रतीक थे। तो आपको जो भी मैं बताऊं, गुरु और शिष्य ऐसे ही पालन करते हैं। अब मान लीजिए मुझको वहां से पढ़ाकर यहां पर भेज दिया, अब तुम यहां पर सो, घूमो, नाचो, गाओ, खाना खाओ, सीडी सुनो, बाहर वॉक करो, उनसे कुछ भी लेना देना, उन्होंने अपने कर्तव्य का क्या कर दिया? पालन। इसलिए वो मस्त हैं गुरु। क्यों? क्योंकि उनके मन में कोई द्वेष नहीं है, कोई राग नहीं, क्योंकि मेरा काम था इसको बना के रख देना और रख दिया, खत्म। और असली गुरु यही करता है, कर्तव्य बुद्धि से समझाता है, कर्तव्य बुद्धि से बोल देता है। और उसके बाद भी यदि कोई व्यक्ति नहीं समझता है तो वो कहता है यस, क्योंकि मैं अपने अस्तित्व में कोई आंच नहीं आने, तुम्हारे इस कृत्य के कारण मैं दुखी हो जाऊं तो मैं मूर्ख हूं, इसलिए मैं कर्तव्य का पालन कर दूंगा। गृहस्थ धर्म में सिर्फ यही एक बुद्धि रखनी चाहिए। क्या चीज? मुझे कर्तव्य बुद्धि से पालन करना है, क्योंकि मुझे भगवान ने यह जिम्मेदारी सौंपी है। दूसरा, जिसका जो हिस्सा है उसको वह हिस्सा दे दो। अब अपना हिस्से का जो समय है उसमें तुरंत बोल देना चाहिए। एक, एक अम्मा थी और बताते हैं, उन्होंने स्वामी जी से बताया, स्वामी जी ने इनसे पूछा आप इतनी अच्छी साधिका कैसी हो, मुझे ताज्जुब होता है, आपके पति महाराक्षस आदमी है, पुत्र भी राक्षस हैं, पुत्रियां राक्षस हैं, पर आप इतनी ब्रह्म ज्ञान की साधिका हो।
ये कहां से दिखता है? उन्होंने बड़ा सुंदर उत्तर दिया था। बोले जो जिसका आहार है उसको मैं उसको वह आहार दे देती हूं। पति पत्नी पुत्र सबको वो वो आहार। और जब मेरा समय होता है ना तो मैं क्या कह देता हूं, मेरे समय में अब कोई हाँ आवाज नहीं उठाएगा। तुमको खाना चाहिए था, खाना मिल गया। तुमको कपड़ा चाहिए था, तुमको कपड़ा मिल गया। अब मैं क्या करता हूं इसमें बीच में तुमको उठाने की जरूरत, क्योंकि आपकी कर्तव्य बुद्धि से मैंने वह सब चीजें आपको दे दी हैं। ऐसा जीवन में कभी भी डामाडोल नहीं आता, याद रखना। एक रस जीवन चलता रहता है और व्यक्ति अध्यात्म की ओर दिन पर दिन क्या होता जाता है, अग्रसरित। लेकिन इस कर्तव्य बुद्धि के पीछे कौन पड़ा रहती है? माया। वह कर्तव्य बुद्धि को राग बुद्धि में, द्वेष बुद्धि में, ममता बुद्धि में क्या करती है, कन्वर्ट कर देती है। और फिर साधक क्या हो जाता है, मैंने बोला ना, फिर वह अपने व्यक्तित्व को क्या करना चाहता है, बचाना चाहता है। मैं अमुक अमुक हूं और अमुक अमुक हूं तो इसकी रक्षा मुझे करनी, और रक्षा करने के लिए वो अध्यात्म का भी क्या कर देता है, स्वाहा। इसलिए गौड़पादाचार्य जी ने बोला योगिनो विव्यति, अच्छे अच्छे साधक भी डर जाते हैं क्योंकि उनको रहता है मेरा नाम, मेरा पद, मेरी प्रतिष्ठा कहीं खराब ना हो जाए, इसलिए वो उसको बचाने के लिए इन सब कार्यों में लग जाते हैं। किन कार्यों में? जो कार्य किसी काम के नहीं है। और मैं तो उल्टा बोलता हूं, यदि उसकी डोर पकड़ ली तो ये सब काम तो अपने आप हाँ संभल जाते हैं। जहां आप एक काम करके देखना, एक दिन उसको छोड़ दो, ईश्वर के कार्य को, पढ़ना लिखना, मनन करना, पूजा करना, और आप दुनिया के सब काम करो और बहुत अच्छे से करो, और आप रात में आके निर्णय लो कि क्या आप संतुष्ट हो, तो आपका मन क्या कहेगा, इतना करने के बाद भी मन में संतोष तो, क्योंकि जिसका मैंने काम किया ये सब के सब स्वार्थी हैं। देखो जी, दुनिया तो यही है, ये तो मैंने कर दिया इसलिए प्रसन्न है, नहीं किया तो फिर मेरे से। लेकिन जहां निस्वार्थ है मैंने वहां पर क्या किया। अच्छा उल्टा करके देख लेना, एक दिन यह सब काम कर लेना और वो सब काम छूट भी जाए तो आपके मन में क्या रहता है, अरे कुछ हो गया, ये सब तो डेली, लेकिन मैंने एक अच्छा काम तो क्या कर लिया, कर लिया। मैंने एक कक्षा तो अटेंड की, मैंने दो मंत्रों के अर्थ तो समझे, मैंने इसका मनन तो किया, मैंने इसका विचार तो किया, मैंने इसका ध्यान तो किया, मैंने इतना जप तो किया, मैंने इसके पाठ करने की कोशिश तो की।
और साधक के मन में धीरे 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 सद्गुणी संपत्ति बढ़ने लगती है। इसलिए अपने को जुटा के रखना, हटा के मत रखना। और बड़े बड़े साधक लोग भी आपको बताओ, स्वामी लोग भी इसीलिए निरंतर इससे जुड़े रहते हैं। जुड़े रहते हैं मतलब कहीं कुछ ऐसा ना आ जाए कि ये हटा दे मेरे को। वो प्रवचन भी जाएँगे तो भी प्रवचन होगा, किसी के भिक्षा में भी जाएँगे तो भी वहाँ प्रवचन होगा, कहीं बात भी करेंगे फोन पे तो भी प्रवचन, क्योंकि इससे कोई मुझको हटा ना दे। क्योंकि हटाने के लिए हजार लोग हैं, लेकिन जोड़ने के लिए, अच्छा आप करके देखो, आप क्लास में मत जाओ, दुनिया में कितने लोग आपसे बोलते हैं कि क्लास में जाओ, वेदांत पढ़ो, जप करो, पूजा करो, पाठ करो, सेवा करो, ये शायद ही कोई बोलता होगा। लेकिन ये बोलने के लिए बहुत सारे लोग हैं, फालतू का समय है, अपना काम करो, अपना धंधा करो, ये सब तो, ये सब तो चलता ही रहेगा। ये सीख कितने देने वाले लोग हैं? अच्छा, मैं तो पहले जो ये सीख देने वाले हैं जरा उनसे पूछो, आप संतुष्ट हो? हो सकता है वो अपना करता हो, हो सकता है वो व्यक्ति कहीं ना कहीं से जुड़ा हो, वह अपनी साधना करता हो, वो अपना अध्ययन करता हो, अपना स्वाध्याय करता हो, अपना जप करता हो, अपना तप करता हो, अपनी पूजा करता हो, लेकिन वो आपको इस साधना से अलग करने का प्रयास जरूर करेगा। इसलिए हमें बहुत सतर्क रहने की जरूरत होती है। जब आपसे छूट जाए तो आप समझ जाना ये इंडिकेशन दे रहा है कि मुझे और आगे अब क्या करना है, जरा संभल के करना है, वरना ये तो छुटाने के लिए आ चुके हैं। पकड़ में है? इसलिए क्या योगिनो बिभ्यति, बोले छोटे लोग तो दूर की बात है, योगी लोग भी डर जाते हैं। क्योंकि ध्यान रखना, डरेगा वही जिसको ज्ञान नहीं है। जिसको ज्ञान है वो डरने वाला। जिस गली का मेरे को पूर्ण ज्ञान है, आप अंधेरे में भी भेजोगे तो फिर मैं डरूँगा? अरे मुझे पता है मेरी गली है, मेरा बाथरूम है, मेरा कमरा है, मैं क्यों डरूं? लेकिन यदि आपको वहाँ का ज्ञान नहीं है तो आप वहाँ से जाने से क्या करोगे? तो ये तो व्यावहारिक पक्ष की बात बता रहा हूँ मैं आपको। अगर वेदांत का ब्रह्म ज्ञान हो जाए, ओ ओ बाबा रे बाबा नमः शिवाय, वह व्यक्ति तो कभी डर नहीं सकता। वो समाधि में जाने का प्रयास करता है, वो मनन और चिंतन और सेवा में, कर्मयोग में समय बिताना चाहता है, क्योंकि उसके जीवन का उद्देश्य धन, पद, काम, मोह, प्रतिष्ठा नहीं है। क्योंकि बोला जिनके पास यह है क्या वह संतुष्ट है? मैं कल एक सुन रहा था स्वामी जी का प्रवचन, बोले धन भूख दे सकता है?
सुनो, बड़ी सुंदर बात बोली। धन भूख दे सकता है, धन भोजन दे सकता है, लेकिन भूख नहीं दे सकता। धन कपड़े दे सकता है, लेकिन धन शरीर हाँ नहीं दे सकता। धन दवाइयाँ दे सकता है, लेकिन धन आरोग्य नहीं दे सकता। धन सुख सुविधाएँ दे सकता है, लेकिन धन हाँ परिवार में खुशहाली नहीं दे सकता। ये खुशहाली, ये आरोग्यपना, यह स्वास्थ्य, यह प्रसन्नता, यह धन से, पद से, काम से आने वाली नहीं है। ये आपके अंदर की चीज है। व्यक्ति प्रसन्न रह सकता है, सुखी रह सकता है, निरोगी रह सकता है, बिना धन के भी। तो जिस गली में हम देख रहे हैं कि ये सब मर रहे हैं, उस गली में मुझे जाने से क्या फायदा? तो मैं अपने इस साधना पथ का, अपनी इस सेवा का, अपनी इस गुरु प्रतिष्ठा का त्याग क्यों कर दूँ? इसलिए क्या बोलते हैं, योगिनो बिभ्यति यस्मात् भये भयदर्शिनः, भयभीत हो जाते हैं, डर जाते हैं कि मेरे अस्तित्व का, मेरे व्यक्तित्व का नाश हो जाएगा, फिर क्या होगा, मैं बाहर आ पाऊँगा कि नहीं आ पाऊँगा, मेरे को जगत दिखेगा कि नहीं दिखेगा, मैं खाना खा पाऊँगा कि नहीं खा पाऊँगा, मैं भोग कर पाऊँगा कि नहीं। ये सब कर सकते हो ज्ञान के बाद भी, और ज्ञान के बाद अच्छे से भोग कर सकता है व्यक्ति। पकड़ में, फिर वो भोग नहीं देखता। जो अनाध्यात्मिक व्यक्ति है वह खाना को भोग कहता है, और जो आध्यात्मिक व्यक्ति है वो खाने को प्रसाद कहता है। यह दोनों में अंतर आ गया। चीज वही है, वो दाल चावल रोटी सब्जी, हम आप उसको बोलेंगे खाना खा लो, लेकिन वो एक साधु बोलेगा, क्या बोलेगा, प्रसाद ले लो। अंतर इसका है, दृष्टि का अंतर है, ना कि क्रियाओं का अंतर है। और जो वेदांत अंतर करता है वो क्रियाओं में अंतर नहीं करता, जो तुम कर रहे हो वही करो। वो लोहार लोहार करता था, चौबीस गुरु आपने देखे तो वो लोहार का ही काम करता आ रहा। वो रैदास जूता सीने का काम करते थे तो जूता सीने का काम किया। गुरुदेव हमारे लिखते रहे तो लिखते ही रहे। स्वामी अखंडानंद जी प्रवचन करते रहे तो करते ही रहे। Swami Vivekananda ji is good orator. जो जो काम करता था वो वही काम करता रहेगा, ज्ञान पश्चात भी और ज्ञान पूर्व भी। लेकिन ज्ञान आने के बाद उसकी दृष्टि में अंतर हो जाता है। वह जूता किसी व्यक्ति के लिए नहीं सिल रहा होता है, वह जूता ईश्वर के प्रेम के लिए सिल रहा होता है। वो परिवार इसलिए नहीं पाल रहा होता है क्योंकि बाल बच्चे हैं मरेंगे, वो इसलिए पाल रहा होता है क्योंकि भगवान ने मुझे यह जिम्मेदारी दी है। वह गुरु भी शिष्य को पढ़ाता है, वह ये सोच के पढ़ाता है इसको किसी तरीके से किसी ने भेजा होगा रक्षा के लिए, पढ़ाने के लिए, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूं।
तो यह जो क्रिया में अंतर नहीं आया, याद रखना वो पूर्ववत रहेगा, लेकिन अंतर किसमें आ गया? दृष्टि में। और दृष्टि में अंतर आना ही जीवन मुक्ति का पद को प्राप्त करना है, ध्यान रखना। जीवन के प्रति समग्र दृष्टि, इसलिए हमारे तेजोमय जी बोलते हैं change your vision then create mission, change your vision then create mission. पहले अपने विजन को चेंज करो, विजन को चेंज करो मतलब दृष्टि को बदलो, क्रिया को मत बदलना। जो तुम कर रहे हो वही करो, क्योंकि तुम्हें भगवान ने वही ही दिया है, लेकिन उसके प्रति अपनी बुद्धि को क्या कर लो, बदल लो। और बुद्धि बदलने से वो क्रिया करने में और मजा आती है। अच्छा जी, भाष्यकार बहुत नाराज हो गए इन बौद्धों पर, बोले ये सतवाद की जगह असदवाद की स्थापना करने जा रहे हैं। बोले भगवत पूज्य पादाश्च, देखो अभी तो किसका रेफरेंस, पहले डांटा किसने, विद्यारण्य स्वामी जी ने डांटा, उसके बाद किसने डांटा, गौड़पादाचार्य जी ने डांटा। बोले इनके भी शिष्य कौन, शंकराचार्य जी। वो देखो भगवत पूज्य पादाश्च शुष्क तर्क पटु नमून, बोलते हैं ये तर्क करते हैं, और कैसा तर्क करते हैं, ड्राई तर्क। तर्क हो तो रसीला तर्क हो तो करने में भी मजा है। कैसा तर्क करते हैं, शुष्क तर्क, ड्राई तर्क करते हैं माध्यमिक लोग। और बाबा रे बाबा इनको क्या बोल दिया, आहु। आहु मतलब बोलते हैं किसको, माध्यमिक आह। क्या है, बोले भ्रांतान। देखो जी भ्रांत हैं, इनको कुछ पता नहीं है, भटक गए हैं। और क्या बोला, चिंते अस्मिन असदात्मनि, इनका जो चिंतन है, ध्यान रखना मैंने जिसको दृष्टि बोला, इनका चिंतन ही कैसा हो गया है, गलत हो गया है। चिंतन गलत हो गया है, इसलिए इनका लक्ष्य भी कैसा हो गया है, भटक गया है। जिस व्यक्ति का चिंतन गलत है उस व्यक्ति का लक्ष्य भी गलत होगा, जिस व्यक्ति का चिंतन अच्छा है उस व्यक्ति का लक्ष्य भी अच्छा है। और बोले ये बौद्ध अनादृत्य श्रुतिम, देखो शंकराचार्य जी का कितने कट्टर है श्रुति के प्रति। अनादृत्य श्रुतिम, तू अनादर करता है किसका, वेद का, श्रुति का। क्या बोल दिया है, तमस्विनः, तपस्विनः मत पढ़ना इसको, तमस्विनः मौख्यार्थ में, मौख्यार्थ मतलब मूढ़। देखो जी ये किसको डांटा है, बौद्धों को। बोले अज्ञानी तू श्रुति का अनादर करता है, और क्या किसको मानता है तू, आपे धीरे निरात्म अनुमानिक चक्षुषा।
एक तो अपमान करता है और तेरा प्रमाण क्या है? अनुमान। और मेरा प्रमाण क्या है? श्रुति। तो तू अनुमान प्रमाण से सत्य का निश्चय करना चाहता है। सत्य का निश्चय तो श्रुति से होगा, ना कि अनुमान प्रमाण से। और अनुमान प्रमाण को लेकर तू सत्य का निश्चय करना चाहता है, अनुमान प्रमाण को लेकर तू श्रुति का अपमान करता है। बोले तुम मूर्ख हो, बौद्धों, तुम्हारी ना बुद्धि कुंठित हो गई है। और उसके बाद बोलते हैं, इसके बाद इन्होंने जो कहा शून्यवादियों का, इसके तर्क का खंडन करते हैं। और ये तर्क का खंडन आप आगे देखिएगा। आज ये क्लास लगेगी आपकी सत्ताईस तारीख को, अब क्लास लगेगी आपकी। कल से क्लास नहीं है, कल मैं जयपुर जा रहा हूँ आज रात। हाँ, सत्ताईस को रामनवमी है, तो रामनवमी में हम लोग पहले यहाँ पर अर्चना करेंगे। कहाँ पर? यहीं पर भगवान राम के नाम लेंगे सत्ताईस तारीख को। विष्णु वि, नहीं यार, विष्णु से ना राम जी के कोशिश करेंगे नाम लेने, किताब मिलती है अगर तो। तो कल राम नाम सहस्त्र अर्चना होगी सत्ताईस तारीख को, उसके बाद क्लास लेंगे। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।